बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ECM में कनेक्शन किस तरह से करें ताकि पूरे बोर्ड को हम सप्लाई दे सकें। कई बार स्टूडेंट्स कहते हैं कि पिनआउट्स नहीं होते तो भूल जाते हैं कि कौन सी पिन इग्निशन की है, कौन सी पिन ग्राउंड की है, कौन सी पिन पे 12 वोल्ट सप्लाई देना है और कौन सी पिन कैन लो की है और कौन सी कैन हाई की है। कुछ बोर्ड इस तरीके से आए हैं, जैसे हुंडई में आए हैं कुछ बोर्ड, महिंद्रा के हैं, कुछ बोर्ड स्विफ्ट के हैं, मारुति के हैं, कि उसके अंदर इस तरह के निशान बने होते हैं, ये एक ये, एक ये और ये तीन निशान ये बने होते हैं जी। ठीक है जी। आप ये स्विफ्ट का देख लीजिए और इसमें भी हैं। आप ये महिंद्रा का सत्रह से तिरसठ देख लीजिए, दो निशान ये बने हैं और ये निशान बने हैं, ये तिरसठ वाला है। तो इसमें बात ये ध्यान रखने की, आज हम आपको एक शॉर्ट टिप्स बताते हैं कि ये वाला जो पॉइंट है, जो फर्स्ट पॉइंट दिख रहा है, ये पॉइंट हमेशा ग्राउंड का होता है। ये पॉइंट हमेशा ग्राउंड का होगा और इसके बराबर में इसको 12 वोल्ट सप्लाई दी जाएगी। ठीक है, आपके पास 12 वोल्ट का एडाप्टर है तो उसका जो पॉजिटिव वायर है, जो 12 वोल्ट वाला वायर है, आप यहाँ जोड़ दीजिए और उसका ग्राउंड वायर इधर वाली साइड पे जोड़ दीजिए। ठीक है जी। ECM, पूरा ECM work करे तो ज़रूरी है कि इसको इग्निशन सप्लाई दी जाए ताकि ECM में लगी पावर आईसी अपना काम कर सके। तो इग्निशन की जो इसके अंदर पिन होती है, ये जो तीन पॉइंट हैं, तो सबसे इस साइड वाला पॉइंट ये इग्निशन का पॉइंट होता है। यहाँ पर भी 12 वोल्ट सप्लाई प्लस 12 वोल्ट सप्लाई दी जाएगी। जो सप्लाई आपने यहाँ दी थी 12 वोल्ट, वही सप्लाई आप इस पिन पर भी दे दीजिए। अब आपने इसको ग्राउंड दे दिया, 12 वोल्ट सप्लाई दे दी और इग्निशन वाली भी सप्लाई दे दी है। इससे क्या होगा कि पूरे बोर्ड के अंदर सप्लाई जो है वो फ्लो हो जाएगी 12 वोल्ट। ठीक है, और 12 वोल्ट इग्निशन सप्लाई मिलते ही ये जो आईसी है इसके कई फंक्शन एक्टिव हो जाएंगे और ये अपना can low can high out करने लगेगी, अगर ये आईसी ठीक हुई तब। अब आपको ध्यान नहीं रहा कि इसके अंदर कौन सी पिन कैन लो की है, कौन सी कैन हाई की है। ठीक है, तो इसकी जो इस सेट की दो पिन्स बची हैं, ये वाली, ये तो इग्निशन की थी, अब आ जाती है आपकी ये वाला पॉइंट। तो ये वाला पॉइंट जो है वो कहलाता है कैन लो का, यानी कि बीच में जो पॉइंट है कैन लो का है और सबसे इस, इस तरफ वाला जो है ये कैन हाई का कहलाता है।
ओके, एक बार मैं और बता दूं, सबसे पहले नंबर पे ग्राउंड, दूसरे नंबर पे प्लस ट्वेल्व वोल्ट सप्लाई, तीसरा नंबर इग्निशन सप्लाई का है, यहाँ पर भी प्लस ट्वेल्व वोल्ट सप्लाई दी जाएगी। चौथा नंबर जो है वो कैन लो का है और फिफ्थ नंबर can high का है। ये कॉन्सेप्ट दूसरे ECM में भी इसी तरह से लागू है, आप उसमें चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से कनेक्शन कर सकते हैं। इस बात को आप लिख के रखें ताकि फ्यूचर में आपके दूसरे कुछ ECM के अंदर काम में आ सके। ठीक है, और इस तरह की बहुत ढेर सारी टिप्स हमारे क्लास ज्वाइन करें, उसमें आप पा सकते हैं कि हाउ टू, किस तरीके से ECM को रिपेयर किया जाता है, क्या उसका कॉन्सेप्ट है, कहाँ से स्टार्टिंग होती है, पहले ऑप्शन क्या चेक करें, दूसरे ऑप्शन भी क्या चेक करें। तो ये सारा कॉन्सेप्ट जो है हम अपने क्लास, जो ऑनलाइन क्लास चलती है उसमें इसको हम बहुत डीपली लेकर चलते हैं। हमारी ऑनलाइन क्लास होती है और आप चाहते हैं अपने आप को आप हमारा क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। फ़ीस हमारी बहुत बहुत रीज़नेबल है, 4 डिजिट के अंदर फ़ीस है हमारी। 1 मंथ का कोर्स रहता है, लगभग 2 घंटे क्लासेस चलती है। क्लास का टाइम होता है रात को 9 से लेकर 11 बजे तक। इस समय एडमिशन हो रहे हैं, जो भाई एडमिशन लेना चाहते हैं नीचे दिए हुए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। बस आज का वीडियो यहीं तक। उम्मीद है ये छोटी सी टिप्स आपको ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you so much. ज़रूर मुलाकात होगी इंशाल्लाह किसी दूसरे वीडियो में। Good luck.